हिंदी सिनिमा में असी के दशक में हेमंत बिरजे एक ऐसे अभिनेता थे जुन्होंने फिल्म एड़नेचर्स ओफ टार्जन में जंगल बॉय का किरदार ने भाकर खूब सुर्खिया बटोरी थी उस दौर में हेमंत ने बोल्ड सीन देकर संसनी मचा दी थी फिल्मेड नेचर्स ओफ टार्जन में हेमंत को रातों आत फेमस कर दिया था उस दौर का ये मशूर सितारा इन दिनों काम की तलाश में दर्दर भटक रहा है आज के समय में ना तो इस अभिनेता के पास कोई काम है ना ही रहने के लिए घर आईए जानते हैं इन दिनों हेमंत की नहालातों में है हेमंत की शांदार एक्टिंग देखकर सभी को ये ही लग रहा था कि हेमंत लंबी दड़के घोड़े साबित होंगे हेमंत को हर निर्माता निर्देशक अपनी फिल्मों में लेना चाता था मिथुन चकरवर्ती की लगभग हर फिल्म में हेमंत बिर्जे तो नजराते ही थे लेकिन धीरे धीरे हेमंत का करियर ग्राफ नीचे की और आने लगा हेमंत को काम मिलना बंद हो गया एक समय ऐसा आया जब इस अभिनेता को अपना गुजारा करने के लिए बी ग्रेड फिल्मों तक में काम करना पड़ा था लेकिन इन दिनों इस अभिनेता को इंडिस्ट्री में कोई नहीं पूछ रहा है हेमंत के पास कोई काम भी नहीं हैं जिसकी वज़े से उनका बुरा हाल है काम ना मिलने की वज़े से हेमंत की आर्थिक स्थिती भी बहुत खराब है सुनने में आया था कि पिछले साल तो हेमंत को घर से बाहर निकाल दिया था क्योंकि जिस घर में हेमंत रहते थे वो किराय का घर था मकान मालिक के साथ हेमंत का कॉंट्रेक्ट भी खत्म हो गया था जिस वज़े से उन्हें घर से निकाल दिया था इसके बाद से ही हेमंत कहा है कि इस हाल में है इसके बारे में किसी को कोई खबर नहीं है